नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों, इस वीडियो में हम ncl exam 2020 के सेकेंड model paper को सॉल्व करने जा रहे हैं, जिससे आपकी तैयारी और स्ट्रांग हो सके। इसके साथ ही इस चैनल पर ncl exam 2020 की प्रिपरेशन कराई जा रही है। सो अपनी तैयारी को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए उन वीडियोस को भी प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा। साथ ही दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर इसके PDF को अपलोड कर दूंगा, जिसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए पेपर को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा के अस्थायी सभापति निम्न में से कौन थे? ऑप्शन है doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Rajendra Prasad, Sachchidanand Sinha, B N Rao. तो कौन से होंगे यहाँ पे दोस्तों? तो इसका जो राइट आंसर है सच्चिदानंद सिन्हा थे। ठीक है, दूसरा प्रश्न है, समान नागरिक संहिता किस राज्य में लागू है? तो ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, नागालैंड, गोवा, मिजोरम। तो इसका जो राइट आंसर है वो है गोवा। ठीक है, गोवा में समान नागरिक संहिता लागू है। अगले प्रश्न को देखते हैं, संसद किसके बिना काम नहीं कर सकती है? तो यहाँ पर ऑप्शन है लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा उपाध्यक्ष, उपराष्ट्रपति, संसद के सदस्य। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों कौन सा है? इसका जो राइट आंसर है संसद के सदस्य। सदस्यों के बिना संसद कैसे चलेगी? नहीं चलेगी ना। तो संसद के सदस्यों के बिना संसद काम नहीं कर सकती है। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं, कागज़ की मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन सा था? ऑप्शन है अमेरिका, जापान, चीन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों क्या है? चीन है। ठीक है, चीन जो है कागज़ की मुद्रा जारी करने वाला पहला देश था। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो यहाँ पर ऑप्शन दिया है सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, रोहित शर्मा। तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा है? रोहित शर्मा को मिला है। ठीक है, और इससे पहले चार सॉरी इससे पहले तीन खिलाड़ियों को और मिल चुका है, क्रिकेट के जो खिलाड़ी हैं। सबसे पहले नंबर पर मिला था पहली बार सचिन तेंदुलकर को, सेकेंड चांस में महेंद्र सिंह धोनी को, और थर्ड में विराट कोहली को। ठीक है, और चौथे में यानी कि रोहित शर्मा जो हैं वो क्रिकेट से जुड़े चौथे खिलाड़ी हैं। ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित होने वाले। ठीक है, यह भारत का खेल से संबंधित सबसे बड़ा पुरस्कार होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, गोबर गैस में मुख्य रूप से पाई जाती है, कौन सी गैस पाई जाती है? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए chlorine gas, hydrogen gas, ethylene gas, methane gas. तो यहाँ पे जो राइट आंसर बन रहा है कौन सा है? मीथेन गैस। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, साथ ही मुझे कमेंट भी करते रहिएगा दोस्तों। प्रश्न है, हाल ही में मनिका बत्रा को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, यह किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शन है महिला cricket, badminton, hockey, table tennis. तो इसका जो राइट आंसर है वो है टेबल टेनिस, टेबल टेनिस से संबंधित है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, सम्राट अशोक ने इनमें से कौन सा धर्म अपनाया था? ऑप्शन है बौद्ध धर्म, जैन धर्म, इस्लाम धर्म, ईसाई धर्म। तो इसका जो राइट आंसर है कौन सा है? ऑप्शन नंबर वन, बौद्ध धर्म। ठीक है, बौद्ध धर्म को अपना लिया था बाद में। अगला प्रश्न देखते हैं, अमेरिकी संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर जो अमेरिकी संसद का नाम है क्या है? पहले तो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है डायट, राष्ट्रीय पंचायत, नेसेट, कांग्रेस। तो जो यहाँ का राइट ऑप्शन है वो है कांग्रेस। ठीक है, अगला प्रश्न है, हिंदी से रिलेटेड प्रश्न है ये, तनु का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है शरीर, झील, चंद्रमा, खटिया। तो जो राइट आंसर यहाँ पे वो है शरीर। ठीक है, तनु का जो पर्यायवाची शब्द होता है वो शरीर होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्तमान में संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन है आठ, बारह, पंद्रह और चौदह। तो इसको आपको ध्यान देने वाली बातें यहाँ पे ये है कि वर्तमान में पूछा यहाँ पर, तो वर्तमान में कितनी है? बारह है। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू सही है। ठीक है, और मूल संविधान में कितनी थी? तो मूल संविधान में आठ अनुसूचियाँ थी। ठीक है, और वर्तमान में पूछा है तो वर्तमान में कितनी हो गई है? बारह हो गई हैं। बहुत सारे अमेंडमेंट होते होते गए होते गए और अनुसूचियों की संख्या बढ़ती गई। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? ऑप्शन है अमेजन, नील, मिसिसिपी, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है अमेजन। ठीक है, अब विश्व की सबसे लंबी नदी जो है वो है कौन सी? नील नदी है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, तराइन का प्रथम युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था? ऑप्शन है मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान, दूसरा ऑप्शन अकबर और अंग्रेजों के बीच, अंग्रेजों व सिखों के बीच, इनमें से कोई नहीं। तो जो राइट आंसर यहाँ पे वो है मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान। अगला प्रश्न है, रेशम कीट पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन है सेरिकल्चर, एपीकल्चर, पोमोलॉजी, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा क्या होगा यहाँ पर? सेरिकल्चर। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? ऑप्शन है शुक्र, बुध, शनि, बृहस्पति। तो स, जो सबसे छोटा ग्रह है वो है बुध। अगला प्रश्न है, गिद्दा व भांगड़ा किस राज्य का लोक नृत्य है? ऑप्शन है हरियाणा, झारखंड, पंजाब, तमिलनाडु। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है क्या है? पंजाब। दोस्तों भांगड़ा तो आप लोग जानते ही हो, बाकी इसके साथ अब गिद्दा भी याद रख लेना। ठीक है, तो गिद्दा व भांगड़ा किस राज्य का लोक नृत्य है? पंजाब का है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के रिपोर्ट के अनुसार किस शहर को सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पे इंदौर को घोषित किया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, एंजाइम मुख्य रूप से क्या होते हैं? तो एंजाइम मुख्य रूप से क्या होते हैं? यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है प्रोटीन। एंजाइम मुख्य रूप से प्रोटीन होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है 1919 में हुआ था, ठीक है। और कहाँ हुआ था? अमृतसर में। अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? यहाँ पर राइट आंसर है उपराष्ट्रपति कौन है यहाँ पे? तो एम वेंकैया नायडू हैं, भारत के जो प्रेजेंट टाइम में उपराष्ट्रपति हैं। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर एक है, फॉरवर्ड ब्लॉक नामक दल की स्थापना की थी। प्रश्न है, निम्नलिखित विकल्पों में से उस सही विकल्प का चुनाव करें जो श्रृंखला के पैटर्न में फिट बैठता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है? बी दिया है, सी दिया है, एफ दिया है और एक खाली स्थान छोड़ दिया गया है और आर और ए है, ठीक है। तो यहाँ से बी और सी के बीच में कितने का अंतर है? प्लस वन का, ठीक है। यहाँ से यहाँ के प्लस कितने का अंतर है? थ्री का अंतर है सी और एफ के बीच में, ठीक है। तो सी के बाद देख लीजिए आप क्या आएगा, डी ई, ठीक है। तो दो का दो और प्लस प्लस एफ ये भी आ रहा है ना, तो तीन तीन का अंतर पड़ रहा है, ठीक है। तो डी सी के बाद डी ई एफ तीन का अंतर पड़ रहा है प्लस, तो यहाँ पे प्लस थ्री लगा दिया हमने, ठीक है। और इनमें भी देख लेते हैं, इनमें कितने का अंतर पड़ रहा है, तो यहाँ पर कितने का पड़ रहा है, आर से लेके ए तक का प्लस नाइन का, ठीक है, प्लस नाइन का अंतर पड़ेगा। यहाँ से आप जोड़ लीजिएगा तो यहाँ पर एक पैटर्न बन रहा है, देखिए प्लस वन प्लस थ्री, फिर यहाँ पे प्लस फाइव, फिर यहाँ पे इसके और इसके बीच में, यहाँ और यहाँ के बीच में प्लस सेवन हो जाएगा, ठीक है, यहाँ और यहाँ के बीच में प्लस फाइव हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हम सेट कर लेते हैं, क्या आएगा यहाँ पे, एफ के बाद हम पाँच काउंटिंग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो क्या आएगा, एफ के बाद जी एच आई जे के, के आएगा ना, तो यहाँ पर हम के लगा देंगे, ठीक है। अब के के बाद सेवन प्लस सेवन कर देंगे हम, तो के कौन सा अल्फ़ाबेट मिल जाएगा, आर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर बन रहा है वो कौन सा बन रहा है, के बन रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा यहाँ पर सही है, ऑप्शन नंबर के यहाँ पर राइट है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से बेमेल शब्द चुनिए, ठीक है। तो यहाँ पर पीतल है, चांदी है, तांबा है, एल्युमिनियम है, लेकिन यहाँ पे हम देख रहे हैं सभी तो क्या है यहाँ पे मेटल है, ठीक है। लेकिन इसमें एक कौन सा मेटल है जो अलग है इनसे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप, एल्युमिनियम अपने आप में क्या होता है, एलिमेंट है, ठीक है। तांबा भी अपने आप में क्या है, एलिमेंट है। चांदी भी अपने आप में क्या है, एलिमेंट है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो पीतल है, पीतल जो है, ये पीतल है क्या अपने आप में, ये मिक्सचर होता है, ठीक है। ये क्या है, मिश्रण है, इसलिए ये पीतल जो है इनसे अलग है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा कौन सा बनेगा, यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा वो पीतल बनेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने प्रस्तुत किया था? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है, किसने प्रस्तुत किया था? न्यूटन ने प्रस्तुत किया था। आपको पता है ना, गुरुत्वाकर्षण का नियम, जब न्यूटन सेब के पेड़ के नीचे बैठा हुआ था तो ऊपर से सेब गिरा तो उसके माइंड में आया कि ये कैसे सेब नीचे ही गिर रहा है, ऊपर क्यों नहीं गया, ठीक है। वहाँ से उसने न्यूटन ने अपना खोज चालू कर दिया था। अगला प्रश्न देखते हैं, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो एक्सरे का आविष्कार किया था किसने? ऑप्शन नंबर टू है रॉन्टजन ने, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि स्थल का क्या नाम है? तो उस समाधि स्थल का नाम है राजघाट। अगला प्रश्न देखते हैं, आलोक शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर बन रहा है क्या है? अंधकार। आलोक का मतलब होता है उजाला, ठीक है, प्रकाश। तो इसका जो विलोम होगा वो क्या होगा? अंधकार होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय? बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो ये है न्यूयॉर्क में, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? बहुत बार प्रश्न ये पूछा जाता है। तो उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? ये है सिप्रा नदी के किनारे। अगला प्रश्न देखते हैं, बैक टू वेदास नारा किसने दिया था? बहुत ही फेमस नारा है बैक टू वेदास, वेदों की तरफ लौटो, किसने दिया था? महर्षि दयानंद ने। अगला प्रश्न देखते हैं, ए का मान ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे सात बट्टे ए माइनस टू दिया है, बराबर में दिया है पाँच बट्टे ए प्लस फोर, तो हम कर लेते हैं। चलिए ए का मान निकाल लेंगे हम, सात बट्टे ए माइनस टू बराबर पाँच बट्टे ए प्लस फोर दिया है। इसको आगे हम सॉल्व करते हैं तो क्या होगा, देखिए हम इस तरीके से तिरछा गुणा कर लेंगे, ठीक है, तिर्यक गुणा है ना। तो अब हम इन इनमें इनमें जब गुणा करेंगे, इनमें पहले कर लेते हैं, चलिए, तो क्या हो जाएगा, सात ए हो जाएगा प्लस सात चौक अट्ठाईस, बराबर में क्या आएगा, इसका इसका जब हम आपस में गुणा करेंगे तो क्या आएगा, फाइव ए माइनस टेन हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसको यानी जो समान राशि है उनको एक तरफ कर लेते हैं, ठीक है, और इनको हम एक तरफ कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गया, सेवन ए और ये फाइव ए माइनस माइनस में हो जाएगा इधर जाके, तो क्या हो जाएगा, सात में से एक घट, सात ए में से पाँच ए घटाएंगे तो कितना आएगा, टू ए आएगा, ठीक है। बराबर में यहाँ पे माइनस टेन है, ये इधर जाके प्लस का अट्ठाईस इधर जाके माइनस का अट्ठाईस हो जाएगा, तो माइनस टेन और माइनस ट्वेंटी एट कितना हो जाएगा, माइनस का थर्टी एट हो जाएगा, ठीक है। और अब हम ए का मान अगर निकालेंगे तो ये ए टू जो है ये बटे में चला जाएगा अड़तीस के, ठीक है। तो क्या आएगा, टू ए बराबर माइनस थर्टी एट, और तो ए बराबर हो जाएगा माइनस थर्टी एट बटे टू, यानी कि माइनस में नाइनटीन आ जाएगा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है माइनस में नाइनटीन है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? यहाँ पर जो राइट आंसर है, भारत का जो सर्वोच्च वीरता पुरस्कार होता है वो परमवीर चक्र होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो दोस्तों मैंने प्लेलिस्ट में आप जाके देखिएगा, विटामिन के रासायनिक नाम याद करने का शॉर्ट ट्रिक बता रखा है, वहाँ पे जरूर जाके देख लीजिएगा। इनके नामों में आप हमेशा कंफ्यूज रहते हो तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, बिल्कुल याद हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे विटामिन डी का जो रासायनिक नाम होगा कैल्सीफेरॉल होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो विश्व का सबसे छोटा देश है वेटिकन सिटी। अगला प्रश्न देखते हैं, आरटीओ द्वारा दिया गया लाइसेंस कहाँ मान्य होता है? ये ट्रैफिक रूल से संबंधित प्रश्न है। तो कहाँ मान्य होता है? राज्य में, जिले में, पूरे विश्व में या पूरे देश में? तो पूरे विश्व में तो नहीं, ठीक है, अब केवल जिले में भी नहीं, केवल राज्य में भी नहीं, पूरे देश में होता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है पूरे देश में। अगला प्रश्न है, पाँच सौ बहत्तर में एक कुर्सी को बेचने पर एक व्यक्ति तीस परसेंट का लाभ पाता है, उस कुर्सी का लागत मूल्य क्या है? तो यहाँ पर हम लागत मूल्य का एक सूत्र होता है, यानी लागत मूल्य का मतलब क्रय मूल्य, कितने में खरीदा था। तो क्रय मूल्य का जो सूत्र है वो है वो है विक्रय मूल्य, ठीक है, गुणे हंड्रेड बटे हंड्रेड प्लस लाभ परसेंटेज, ठीक है। अब हम इस सूत्र से इस सवाल को हल कर लेते हैं। तो विक्रय मूल्य कितना है? पाँच सौ बहत्तर है, गुणे हंड्रेड कर लेते हैं, बटे सौ प्लस लाभ परसेंटेज कितना है? तीस है, तो एक सौ तीस हो जाएगा, ठीक है। अब हम हल कर लेते हैं, जीरो से जीरो कट गया, कट गया, तेरह, तेरह से इसको काटेंगे तो कितना आएगा? चौवालीस आ जाएगा, ठीक है। चौवालीस गुणे दस कितना हो जाएगा? चार सौ चालीस, ठीक है, कितना हो जाएगा? चार सौ चालीस रुपये। तो यहाँ पर जो राइट आंसर बन रहा है क्या बन रहा है? चार सौ चालीस रुपये। अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पुच्छल तारा छिहत्तर साल बाद दिखाई देता है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है कौन सा है दोस्तों, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है हेली पुच्छल तारा, ये 76 साल बाद ही दिखाई देता है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस देश से अलग होकर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का निर्माण हुआ था? तो किस देश से अलग हुआ था बांग्लादेश? तो ये हुआ था पाकिस्तान से, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया था?
तो किस नदी पर किया गया था दोस्तों भारत का प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना निर्माण? ये किया गया था दामोदर नदी पर। ठीक है, प्रश्न है, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? तो कितनी आयु होनी चाहिए? 25 इयर्स होनी चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है गोदावरी है। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। ग्लूकोमा रोग किस अंग से संबंधित है? तो किस अंग से संबंधित है? तो ये है आँख से संबंधित। ठीक है, ये आँखों का एक बीमारी है ग्लूकोमा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न को देखते हैं। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? तो नोबेल पुरस्कार की शुरुआत की गई थी दोस्तों 1901 ईस्वी में। ठीक है, कब की गई थी? 1901 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो किसने की थी दोस्तों, आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा आप किसने की थी? तो लुई पाश्चर ने की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे दोस्तों? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। जब आप गाड़ी चलाते हो तो आप रोड के किनारे कहीं पे ऐसा चिन्ह देखें तो इसका मतलब क्या है कि आपको वहाँ से क्या नहीं करना है, गाड़ी ओवरटेक नहीं करनी है। ठीक है, क्योंकि ये जो रोड जा रहा सीधे और यहाँ पे इस तरीके से लगा है, यानी कि ऐसे ही तो आप ओवरटेक करते हैं। ठीक है, तो जब आप इस तरीके का चिन्ह देखें और यहाँ पे ऐसे कट का निशान लगा हो तो इसका मतलब कि ओवरटेक निषेध है। ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है क्या है, ओवरटेक निषेध है। अगला प्रश्न देखते हैं, बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों आप लोगों को लगभग सबको पता होगा कि बैंकों का बैंक कहा जाता है आरबीआई को। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है 1.07 गुणे 65 प्लस 1.07 गुणे 26 प्लस 1.07 गुणे 9। ठीक है, और इसका हमें मान ज्ञात करना है, सरल करना है। ठीक है, तो यहाँ पे एक चीज़ देख रहे हैं हम लोग, 1.07, 1.07, 1.07 सब में कॉमन है, तो हम क्या करें, कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, तो 1.07 हम कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या है, 65 है, उसके बाद क्या है, 26 है, और उसके बाद क्या है, प्लस नाइन है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, आगे सॉल्व करते हैं। 1.07 और गुणे में क्या आ रहा है, इन सबको जोड़ लो। ठीक है, कितना आ रहा है, पैंसठ प्लस ट्वेंटी सिक्स नाइन्टी वन और प्लस नाइन कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें हंड्रेड से गुणा कर लो, कितना हो जाएगा, एक सौ सात आ जाएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा, एक सौ सात आ जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो कितना है, ऑप्शन नंबर फोर, एक सौ सात है। अगला प्रश्न देखते हैं, मेघदूत किसकी रचना है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है, किसकी रचना है? बहुत ही फेमस रचना है कालिदास की। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है राष्ट्रपति। ठीक है, ये राष्ट्रपति जो है भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न है चाइना मैन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है क्रिकेट। ठीक है, क्रिकेट से संबंधित है ये चाइना मैन जो शब्द है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, श्रृंखला पूरी करें। श्रृंखला पूरा करना है आपको, यहाँ पे रीजनिंग का सवाल है ये। तीन सात सोलह पैंतीस के बाद क्या आएगा? ठीक है, तो तीन के बाद सात है। ठीक है, यानी कि तीन गुणे दो प्लस वन कर दें तो कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा? तीन दूनी छः, एक सात, सात आया। ठीक है, इसके आगे का सीरीज है। ठीक है, अब सात तो आ गया, अब इसके आगे सोलह है, तो सात के बाद सोलह, तो इसको हम कैसे निकालेंगे? तो सात गुणे दो प्लस कितना हो जाएगा? टू। ठीक है, यहाँ से ये जो एक है, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, जो भी जो भी संख्या है उसमें दो से गुणा करेंगे, उसमें प्लस टू थ्री सीरीज को बढ़ाते रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, सात दूनी चौदह, चौदह दो सोलह, सोलह आ गया। अगला सीरीज कम तैयार करते हैं हम लोग, तो क्या हो जाएगा? सोलह गुणे दो प्लस तीन कितना आ गया? पैंतीस आ गया। ठीक है, अब पैंतीस को आगे बढ़ाएंगे हम सीरीज में, तो पैंतीस गुणे दो प्लस चार कितना हो जाएगा? पैंतीस दूनी सत्तर, सत्तर दूनी सत्तर और प्लस चार कितना हो जाएगा? चौहत्तर हो जाएगा। तो इसके आगे का जो ये खाली ब्लैंक स्थान बचा है, यहाँ पे कौन सा अंक भरा जाएगा? तो यहाँ पे भरा जाएगा सेवेंटी फोर, जो यहाँ पे राइट आंसर है सेवेंटी फोर। अगला प्रश्न देखते हैं, अमजद अली खान एक भारतीय शास्त्रीय संगीतकार हैं जो बजाते हैं, क्या बजाते हैं? तबला बजाते हैं, सरोद बजाते हैं, या बांसुरी या सितार? तो इसका जो राइट आंसर है वो सरोद वादक हैं। ठीक है, क्या बजाते हैं? सरोद बजाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो एशिया की सबसे लंबी नदी है कौन सी है? क्या नील नदी है, गंगा नदी है, वांगो नदी है? नील नदी तो खैर यहाँ पे दिया नहीं है, तो कौन सा नदी होगा यहाँ पर? तो यहाँ पर जो है ये चाइना की एक नदी है, चीन की, यांग टीसी क्वांग। ठीक है, ये एशिया महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है। ठीक है, और पूरे विश्व की अगर बात की जाए तो कौन सी नदी है? वो नील नदी है। ठीक है, और सबसे चौड़ी नदी कौन सी होती है? सबसे जिसकी लंबाई, जिसकी चौड़ाई सबसे अधिक है, तो वो अमेजन नदी है। ठीक है, क्या है? अमेजन नदी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, भारत का पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो जेम्स हिक्की है। ठीक है, जेम्स हिक्की ने भारत में सबसे पहले समाचार पत्र प्रकाशित किया था। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों कब लागू हुआ था? 26 जनवरी 1950 को। अब आप कहेंगे ऐसे ऐसे क्वेश्चन को क्यों शामिल किया? तो दोस्तों ये model paper है और ncl का जो पैटर्न है सेम ऐसा ही पैटर्न है, ठीक है। इसी तरीके के क्वेश्चन को उठाया जाता है ncl में, इसलिए इस तरीके के क्वेश्चन को कराना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो 26 जनवरी 1950 का राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का अधिकार पत्र संविधान के किस भाग को कहा जाता है? अधिकार पत्र को मैग्ना कार्टा भी कहते हैं, ठीक है। तो किस भाग को कहा जाता है संविधान के? तो संविधान के भाग 3 को कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, घाना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है किस राज्य में स्थित है वो है राजस्थान में, ठीक है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर कंपनी एप्पल के संस्थापक कौन है? कौन है दोस्तों? यहाँ पर जो राइट आंसर है ये है स्टीव जॉब्स, ठीक है। स्टीव जॉब्स जो हैं एप्पल कंपनी के संस्थापक हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न है ईवीएम का प्रयोग पहली बार कहाँ किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है कहाँ पर किया गया था? ये किया गया था पारुल विधानसभा में, जो कि केरल में स्थित है, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले ट्रायल लिया गया था कुछ बूथों पर लगाकर इसको, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक विद्यालय में 200 विद्यार्थी जिनमें से एक बटे पाँच भाग लड़के हैं और विद्यालय में लड़कियों की संख्या ज्ञात करनी है, ठीक है। तो 200 विद्यार्थी हैं टोटल, ठीक है। स्टूडेंट कितने हैं? स्टूडेंट हैं टोटल 200 और 200 के एक बटे पाँच भाग यानी कि 5 से हम भाग कर देंगे तो कितना आ जाएगा? 40 जो क्या है लड़के हैं। और अगर लड़कियों की संख्या निकालेंगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा? लड़कियों की संख्या हो जाएगी 200 में से 40 घटा दीजिए तो कितना बचेगा? 160। इसका जो राइट आंसर है कितना है? 160 है। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतरिक्ष में भेजा गया सबसे पहला उपग्रह का क्या नाम है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है स्पुतनिक फर्स्ट। सबसे पहला जो उपग्रह भेजा गया था वो स्पुतनिक फर्स्ट था। और भारत का सबसे पहला जो उपग्रह था वो क्या था? आर्यभट्ट था। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की प्रथम महिला कौन थी? तो यहाँ पे सुनीता विलियम्स दिया है, कल्पना चावला दिया है, उपरोक्त दोनों हैं। तो सबसे पहले कौन गई थी भारतीय मूल की जो महिला थी वो है, वो थी कल्पना चावला, ठीक है। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की सबसे पहली जो महिला थी वो कल्पना चावला थी। अगला प्रश्न देखते हैं, कोल इंडिया लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो कोल इंडिया लिमिटेड का मुख्यालय स्थित है कहाँ पर? कोलकाता में, ठीक है। कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? 1975 ईस्वी में हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, शांति पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? तो शांति पुरुष के नाम से जाना जाता है लाल बहादुर शास्त्री को, ठीक है, हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है टिक द करेक्ट सेंटेंसेस, ठीक है, ये इंग्लिश का प्रश्न है, तो हमें करेक्ट सेंटेंस को टिक करना है यहाँ पे, ठीक है। अब लिखा है we use to eat, right है क्या? नहीं, करेक्ट नहीं है, क्योंकि वी यूज्ड टू ईट जो है ये प्रॉपर तरीके से सेंटेंस नहीं लिखा गया है, ठीक है। उसके बाद वी, अगला देखो वी ईट लिखा है, ठीक है, वी ईट का मतलब होता है हम खाते हैं, ठीक है, ये तो करेक्ट है। उसके अलावा वी ईट्स लिखा है, तो बहुवचन के साथ में जो वर्ब प्रयोग होता है उस वर्ब में एस आई एस का प्रयोग नहीं किया जाता है, यहाँ पर एस आई एस का प्रयोग किया गया है, ठीक है, ईट्स में, ठीक है, तो ये भी करेक्ट नहीं है, गलत है, या इनमें से कोई नहीं, तो यहाँ पे चौथा वाला भी नहीं होगा, ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है टू, ठीक है, वी ईट। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है एक वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका विकर्ण 12 सेंटीमीटर का आधा है। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, पहले हम विकर्ण को ही सही कर लेते हैं, ठीक है। तो विकर्ण का जो सूत्र है वो है ए अंडर रूट टू बराबर क्या है, यहाँ पर विकर्ण कितना दिया हुआ है, 12 सेंटीमीटर का आधा, बारह बटे दो, ठीक है। अब यहाँ पर इसको हम काट लेते हैं, छः हो गया, तो ए अंडर रूट टू बराबर कितना है, छः आ गया, है ना। तो ए बराबर कितना निकला निकल के आ गया, छः बटे अंडर रूट टू। अगर ऊपर नीचे हम अंडर रूट टू से गुणा कर दें तो कोई असर पड़ेगा इसके वैल्यू पे? नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहाँ नीचे जो है ये वाला जो है इतना, ये गुणा होकर क्या हो जाएगा, केवल दो बन जाएगा, ठीक है। तो सिक्स अंडर रूट टू बटे टू, इससे ये कट गया, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, दो तिया छः, तो थ्री अंडर रूट टू बन गया। तो ए का मान यहाँ पे क्या आ गया, ए का मान आ गया थ्री अंडर रूट टू, ठीक है। अब वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है, ये भुजा निकल के आ गई ना उसकी, तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, ठीक है। तो अब भुजा को स्क्वायर कर देते हैं हम, भुजा के वैल्यू को स्क्वायर कर देते हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, तीन तिया नौ और गुणे इसमें स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट कट जाएगा, ठीक है, स्क्वायर से अंडर रूट कट जाता है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, अट्ठारह। यहाँ जो भुजा दिया हुआ है वो सेंटीमीटर में दिया है, तो यहाँ पर सेंटीमीटर स्क्वायर लगा देंगे, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है कितना है, अट्ठारह वर्ग सेंटीमीटर है। अगला प्रश्न देखते हैं, सौर मंडल में सूर्य का सबसे नज़दीक या नज़दीकी ग्रह कौन सा है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है कौन सा है सबसे नज़दीकी ग्रह, बुध है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है नोबेल पुरस्कार पाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है प्रथम भारतीय महिला थी वो थी मदर टेरेसा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, give the meaning of the whatever, ठीक है। आप लोगों ने बहुत सारे इंग्लिश बोलते समय वाट एवर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इस वाट एवर का मीनिंग क्या होता है? तो वो होता है आपका जो कुछ भी, ठीक है, जो कुछ भी। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है इसका अर्थ है जो कुछ भी। अगला प्रश्न देखते हैं, fill the blanks with suitable prepositions. अब ये सेंटेंस दिया हुआ है द कैलकुलेटर इज, अब यहाँ पे ये प्रीपोजिशन इनमें से कोई भरना है, क्या भरेंगे हम यहाँ पे? The calculator is on the, किस पे? ऑन द टेबल. कैलकुलेटर कहाँ पे रखा जाता है? टेबल पे रखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा ऑन द टेबल बनेगा, ठीक है। The calculator is on the table. अगला प्रश्न देखते हैं, सत्तासी और 145 का लॉसा ज्ञात करना है, ठीक है। अब हमको लॉसा ज्ञात करना है तो हम हमें क्या करना पड़ेगा, इसका गुणनखंड कर लेते हैं, ठीक है। 145 से 145 दिया हुआ है, अब हम तीन से पहले डिवाइड करते हैं, तो तीन दूनी छः और तीन नेम सत्ताईस, ये तो कटेगा नहीं तीन से, तो 145 रहने देते हैं। अब ये कितने से कटेगा? पाँच से कटेगा, ये उनतीस यहाँ ऐसे ही रहेगा, ठीक है। पाँच दूनी चौदह, पाँच नेम पैंतालीस। अब उसके बाद किससे कटेगा? ट्वेंटी नाइन से कटेगा, एक एक आ गए, ठीक है, है ना। तो अब हमको क्या प्राप्त हुआ गुणनखंड? तीन गुणे पाँच गुणे उनतीस। तो गुणनखंड जो प्राप्त हुआ वो क्या हुआ प्राप्त में? वो प्राप्त हुआ तीन गुणे पाँच गुणे उनतीस, ठीक है। तो जो लौसा होता है, लौसों में हम सभी गुणनखंडों को गुणा कर लेते हैं। तो क्या हो गया, यहाँ पे पंद्रह गुणे उनतीस आ गया। इसको जब हम गुणा करेंगे तो कितना आएगा, चार सौ पैंतीस आ जाएगा, ठीक है। कितना आएगा, चार सौ पैंतीस आएगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है कितना है, चार सौ पैंतीस है। अगला प्रश्न देखते हैं, मधुशाला के रचयिता कौन है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है, बहुत ही फेमस रचना है ये हरिवंश राय बच्चन जी की। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है हरिवंश राय बच्चन लगा देते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो यहाँ पर किसको कहा जाता है, कोसी नदी को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है एक दिसंबर को। दोस्तों प्रश्न अच्छे लग रहे हो आपको, ये प्रैक्टिस करते हुए अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा और आगे की तैयारी करने के लिए हमारे इस चैनल को विजिट करते रहिएगा। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में महान्यायवादी का नियुक्ति कौन करता है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है किस कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और राज्य में महान्यायवादी की जगह पर राज्य में कौन होता है? तो महाधिवक्ता होता है। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो विश्व का सबसे ऊंचा पठार जो है पामीर का पठार है। ठीक है, इसको विश्व की छत भी कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? विश्व का छत। अगला प्रश्न है, किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? तो सबसे अधिक जो चाल होती है प्रकाश की वो किसमें होती है? निर्वात में होती है। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, ए के बी एल यू के अक्षरों को पुनः व्यवस्थित करने पर किस देश की राजधानी बन जाता है? तो यहाँ से क्या बनेगा? देखो के ए को रीअरेंज कर लिए, का बी यू एल, काबुल बन जाएगा। ठीक है, इस इसका काबुल बनेगा। तो काबुल कहाँ की राजधानी है? तो वो है अफगानिस्तान की राजधानी। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? कौन सी गैस भरी जाती है? तो ये भरी जाती है हीलियम गैस। ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही हल्की होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है होमोसेपियंस। ठीक है, मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम है होमोसेपियंस है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, संसद का उच्च सदन कौन सा होता है? तो संसद का जो उच्च सदन होता है वो होता है राज्यसभा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीन वेद जो है ऋग्वेद है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। प्रश्न है, इनमें से कौन सी सबसे बड़ी ऋणात्मक संख्या है? ठीक है, ऋणात्मक संख्या आपको बताना है सबसे बड़ी। ठीक है, इसमें वैल्यू सबसे बड़ी किसकी है ऋणात्मक संख्या में? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है एक। यहाँ पर इस तरीके का क्वेश्चन जब भी मिले तो आपको एक चीज़ याद रखना है कि जितना छोटा संख्या होगा, ठीक है, वो उतनी ही बड़ी ऋणात्मक संख्या होगी। जितनी बड़ी संख्या होती जाएगी उसकी वैल्यू क्या है, कम होती रहेगी। ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है सबसे छोटा जो है संख्या देखने में वो कौन सा लग रहा है, माइनस वन लग रहा है, तो सबसे बड़ी ऋणात्मक संख्या है। अगला प्रश्न देखते हैं, सड़क सुरक्षा अधिनियम 2020 के तहत यदि कोई नाबालिग गाड़ी चला चलाता है और वह पकड़ा गया तो उसे कितना जुर्माना लगेगा? तो इसका जो राइट आंसर है कितना लगेगा, पच्चीस हज़ार जुर्माना लगेगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, विश्व में अभ्रक का उत्पादन सबसे अधिक किस देश में होता है? तो अभ्रक का उत्पादन जो होता है वो सबसे अधिक भारत में होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है नाइट्रस ऑक्साइड। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर है वो है अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, विधानसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है कितने वर्ष का होता है? पाँच वर्ष का होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। स्काउट एंड गाइड की स्थापना किसने की थी? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है बेडन पावेल ने की थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं। अमेरिका ने हिरोशिमा पर परमाणु बम कब गिराया था? तो कब गिराया था दोस्तों? यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है 1945 ईस्वी में। ठीक है, प्रश्न है, एक व्यक्ति 600 मीटर की दूरी 5 मिनट में तय करता है, उसकी गति किलोमीटर प्रति घंटे में क्या होगी? तो हमको इस सूत्र से निकालना है। ठीक है, गति यानी कि वेलोसिटी, और कितना दिया है? 600 मीटर दिया है, तो 600 मीटर को हम अगर कन्वर्ट करेंगे किसमें, किलोमीटर में, तो 1000 से भाग करना पड़ेगा। वेलोसिटी बराबर क्या होता है, गति बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय होता है। ठीक है, तो दूरी कितनी निकल के आ रही है, 600 बट्टे एक हज़ार, तो 600 बट्टे एक हज़ार कर लेते हैं। ठीक है, और उसके बट्टे में क्या आएगा, पाँच मिनट, पाँच मिनट को अगर हम घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आएगा, पाँच बट्टे साठ आ जाएगा। ठीक है, घंटे से यानी कि साठ मिनट से हम भाग करेंगे इसको, तो एक बट्टे ये कट के कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। तो हम समय को लगा देंगे एक बट्टे बारह। ठीक है, इसको और सॉल्व करेंगे तो ये बारह जो है ऊपर चला जाएगा, क्या बनेगा, छः सौ गुणे बारह बटे एक हज़ार। ठीक है, इस जीरो से ये दो जीरो कट गए। ठीक है, बचा क्या, बारह छः बहत्तर बटे दस आ गया। ठीक है, और किमी प्रति आवर में है। ठीक है, अब दस से जब भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, कितना आएगा, seven point seven point two किमी प्रति आवर. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा क्या बनेगा, क्या बनेगा यहाँ पे सेवन पॉइंट टू किलोमीटर प्रति घंटा बनेगा। ठीक है, चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, दीन इलाही धर्म किसने चलाया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है अकबर ने चलाया था। प्रश्न है, प्रोटॉन की खोज किसने किया था? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है क्या है दोस्तों, रदरफोर्ड ने किया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, मोहनदास करमचंद गांधी की माता कौन थी? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है कौन थी, पुतली बाई थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। सबसे उत्तम कोटि का कोयला कौन सा होता है? तो सबसे उत्तम कोटि का जो कोयला होता है वो होता है एंथ्रासाइट कोयला। अगला प्रश्न देखते हैं, भूकंप किस उपकरण से नापते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है यहाँ पर क्या है, सिस्मोग्राफ से मापते हैं। अगला और अंतिम प्रश्न है दोस्तों, तो इनमें से सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो यहाँ पर सबसे कठोरतम पदार्थ है हीरा। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो पसंद आई होगी और आपने पूरा अटेम्प्ट किया होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।